हेई नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का रोई ट्रेजर यूट्यूब चैनल में फिर से दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि PUBG Mobile Lite का जो कल रात को एक नया अपडेट आया है उसको कैसे डाउनलोड करें साथ ही साथ कैसे इंस्टोल करें और क्या कुछ नया है इस अपडेट में ये सब आपको बताऊंगा इस वीडियो में तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं विदा वेस्टिंग एनी चाहें वीडियो सुरू करने से पहले आप लोगों को बताना चाहूंगा कि दोस्तो मैंने जो अपना PUBG Mobile Lite अपडेट किया है वो Play Store से किया है अगर आप लोगों को यकीन नहीं होता है तो मैं आप लोगों के सामने Play Store ओपेन करता हूँ माइ अपस में जाता हूँ Google Play Store में और यहां पे आप देख सकते हो कि PUBG Mobile Lite में एक नया अपडेट आया हुआ है तो मैंने यहां से अपडेट किया है तो अभी भी बहुत सारे इंडियन यूजर्स के PUBG Mobile Lite Play Store में नहीं आ रहा है अगर आप चाहते हो मैं PUBG Mobile Lite को Play Store से कैसे डाउनलोड करें इसके बारे में वीडियो बनाओ तो नीचे कमेंट कीजेगा मैं उसके बारे में भी कोई ना कोई रिशल्स करके ज़रूर आप लोगों के लिए वीडियो बनाओंगा तो अब बताता हो कि कैसे आपको नया वर्जन डाउनलोड करना है PUBG Mobile Lite का सबसे पहला जो step हमें करना है वो PUBG Mobile जो पुराना वाला वर्जन आपके फोन में है उसको अंस्टोल करना है पहले इसको अंस्टोल कर लेते हैं उसके बाद हमें APK और OBB फाइल डाउनलोड करना है नया वर्जन का इस दोनों ही फाइल का डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सिंपली इस लिंक को आप कॉपी कीजिए और किसी भी ब्राउजर में आप पेश्ट कर सकते हो फोर एन एग्जामपल मैं क्रो में पेश्ट कर रहा हूं तो OBB एक OBB फाइल का लिंक है एक APK फाइल का लिंक है तो दोनों ही फाइल को आपको डाउनलोड करना है मैंने ओल्रे पर इंटर्नल स्टोरेज में जाना है फिर उसके बाद आपने जहां पी आपने वह डाउनलोड किया है वहां पर जाना है प्र एक्जामपल मैंने क्रोम से डाउनलोड किया है तो मेरा डाउनलोड फोल्डर के अंदर आएगा तो आप देख सकते हो यहां पे नया पजी उसके बात वाला स्टेप थोरा ध्यान से सुनियेगा दोस्तों कि बहुत ही इंपोर्टन है क्योंकि बहुत सारे लोग वह स्टेप फोलो नहीं करते है इसलिए उनका गेम ऑपेन नहीं हो पाता है तो पहले यह इंस्टोल हो जाता है और आप लोगों को बता दू इस फाइल हो गया है इंस्टोल अब हम डन में क्लिक किरेंगे उसके बाद हमें यह जो ओबी फाइल है इसको क्या करना है दोस्तों इसको कॉपी करना है इसको सिंपली हम कॉपी करेंगे या फिर आप मूव भी कर सकते हो मैं यहां पर कॉपी कर रहा हूं उसके बाद हम बैक जा फिर यहां पर OBB folder के अंदर जाएंगे, अगर आपके Android folder के अंदर OBB folder नहीं है, तो आपको create करना है, एक OBB folder नया create कीजिए, उसके अंदर जाएए, उसके अंदर जाने के बाद एक नया folder create करना होगा अगर नहीं है, वो folder, folder का नाम होगा, com.andsyn.iglit, दोस्तो इस नाम से आपको फोल्डर क्रियेट करना पड़ेगा ध्यान से देखिएगा दोस्तों मैं आरम से वीडियो बना रहा हूँ चाहिए वीडियो लेट हो जाए लेकिन आप लोगों को समझ में आना चाहिए इस तरह का फोल्डर आपको बनाना पड़ेगा इस फोल्डर को बनाना पड़ेगा अब इस फोल्डर को उपें कीजे यहां आपको वह चीज पेस्ट करना है जो हमने अभी अभी कॉपी किया है इस फोल्डर के अंदर सो दोस्तो यह नया का नया पबजी मुबाइल आया है इसका वर्जन है 8490 लास्ट का चार डिजिट आप अब ध्यान रखिए जब आप गेम उपें करेंगे अब वह इंस्टोल हो गया है अब हम गेम को उपें करके दिखाते हैं हाला कि अभी गेम उपें नहीं होगा दोस्तों क्यूंकि मैंनेंस में चल रहा है गेम जैसे कि कल बताया गया था अनौसमें में सुबह साड़े अब जब तक आप गेम नहीं खेल पाओगे तो मेंटेनेंस में चलेगा लेकिन आप लोगों को दिखा देता हूं कि अभी हमारे फॉन में इंस्टोल हो गया है आप देख सकते हो गेम उपें हो रहा है लेकिन फिलाल में जो पूरी तरह से ओपें नहीं हो पाएगा लेकिन गेम का वर्जिन में आप लोगों को दिखा देता हूं ओके अपर आप देख सकते हो दोस्तों उपर लाफ साइड के उपर 0.5.18490 यह है 8490 जो लास्ट का चार डिजित है वो चेंच हो गया है पहले जो आपके फोन में इंस्टोल है वो वर्जन है 8415 होगा ओके आप जो में जीजित है वो चेंच हो जाएगा 8490 हो जाएगा जैसे कि मेरा है अभी सर्वर बिजी ही आएगा सर्वर डिटनोट रिस्पॉंस ही आएगा क्योंकि दोस्तों अभी सामको साढ़े 5 बजे तक मैंटेनेंस में है सर्वर ओके सामको साढ़े 5 बजे बाद जो है सर्वर फिक्स ह उसके बाद हम गेम खेल पाएंगे, उमीद करते हैं कि सामको 5 बजे बाद हम DNS या फिर VPN की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि गेम को खेलने के लिए, अभी जो चल रहा है, 5 बजे तक मैंटेनेंस में है, तो इसलिए गेम ओपेन नहीं हो पाएगा, तो इसलिए गेम ओप नहीं है, तो इस तरह से आप PUBG Mobile Lite का नया वर्जन डाउनलोड कर सकते हो, सामको 5 बजे बाद केल सकते हो, तो इस वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीस लाइक कीजिए है, और एक लाइक आपके मेरे लिए बहुत ही महत पून रहता है, बाबाई, वीडियो अगले वीडियो में